Somadirasoiwithsonia में आप सभी का स्वागत है। गर्मियों में आम की भरमार होती है, तो चलिए आज आम से बनी हुई एक बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनाते हैं। आज हम बनाएंगे aam papad. aam papad खाना बच्चों को, बड़ों को, सभी को पसंद होता है। और अगर aam papad घर का बना हो तो उसके क्या कहने। तो चलिए बिना किसी देरी के आज aam papad को घर पर कैसे बनाया जाता है वो देखते हैं। तो मैंने यहाँ पर चार बड़े आम लिए हैं और उनको इस तरह से छीलकर उनका pulp निकाल लिया है। जैसे हम मैंगो शेक बनाने के लिए मैंगो का pulp निकालते हैं, सेम उसी तरह से हमने इसे एक मिक्सी के जार में इस तरह से इकट्ठा कर लेना है। अब जार का ढक्कन लगाकर मिक्सी को एक से दो बार चला लेंगे और देखिए हमें बिल्कुल इस तरह का आम चाहिए, इसके अंदर पीसेस बिल्कुल भी नहीं रहने चाहिए। ये देखिए। चलिए अब आगे का प्रोसेस देखते हैं। अब गैस पर एक भारी तले का पैन रख देंगे। पैन को थोड़ा सा गर्म होने देंगे और ये जो मैंगो का pulp हमने रेडी किया है वो पैन में डाल देंगे इस तरह से। इसमें हमने पानी बिल्कुल भी नहीं डालना, इस बात का आप ध्यान रखेंगे। गैस का फ्लेम अभी के लिए हम हाई रखेंगे। अब इसके अंदर हम दो बड़े चम्मच शक्कर के ऐड कर देंगे। आप चाहें तो इसे चीनी या गुड़ किसी से भी बना सकते हैं, लेकिन मैं इसे शक्कर से बना रही हूँ। शक्कर से बनाने से ये थोड़ा हेल्दी हो जाता है। अब इसके अंदर हम एक छोटा नींबू का रस डाल देंगे। नींबू के रस से ये aam papad बहुत ही चटपटा बनता है। आधा छोटा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर डाल देंगे। जीरा पाउडर भी मैंने घर पर ही बनाया है, आप चाहें तो मेरे चैनल पर जाकर इसकी रेसिपी देख सकते हैं। अब इसमें आधा छोटा चम्मच पिसी हुई लाल मिर्च को डाल देंगे। अगर आप ज़्यादा तीखा खाना पसंद नहीं करते तो लाल मिर्ची को आप अवॉइड कर सकते हैं। थोड़े से चिली फ्लेक्स भी इसमें ऐड कर देंगे। अब इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच काला नमक का। काला नमक डालने से भी ये aam papad बहुत ही टेस्टी बनता है। आपने देखा इस aam papad को बनाने के लिए मैंने जो भी मसालों का इस्तेमाल किया है वो सभी हाजमे का काम करते हैं। अब हम गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे और ये जो सारे मसाले हमने डाले हैं इन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि एक दूसरे का फ्लेवर aam papad में आ जाए। लो फ्लेम पर 10 मिनट तक हमने इसे इसी तरह से मिक्स करते रहना है। चलिए जब तक ये बन रहा है मैं आपको aam papad से रिलेटेड एक और बात बता देती हूँ। आपने देखा होगा कि जब आप मार्केट से aam papad लेकर आते हैं तो उसमें छोटे-छोटे तिनके होते हैं, छोटे-छोटे मिट्टी के कण भी होते हैं जो खाने में बहुत ही बेकार लगते हैं। अगर आप इसी तरह से अपने घर में aam papad बनाएंगे तो एक तो ये हाइजीन तरीके से बनेगा और ये बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगी। अब देखिए ये मिक्सचर थोड़ा सा गाढ़ा होने लग गया है, लेकिन अभी हमने इसे पाँच मिनट के लिए और पकाना है। थोड़ा सा इसे और गाढ़ा करेंगे, उसके बाद हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे।
तो ये देखिए धीरे धीरे इसका कलर भी चेंज हो गया है और ये जितना हमें थिक चाहिए उतनी क्वांटिटी में आ चुका है। चलिए अब गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं, इसे हल्का सा ठंडा होने देंगे। उसके बाद किसी बड़े बर्तन में इसे निकालेंगे। मैंने यहाँ पर बड़ी परात ले ली है और उसमें थोड़ा सा इस तरह से घी डालेंगे। घी को अच्छे से फैला लेंगे इस तरह से। आपके पास अगर ब्रश है तो ब्रश की सहायता से आप इसे फैला लें, अगर ब्रश नहीं है तो आप स्पून की सहायता से भी इसे इस तरह से फैला सकते हैं। अब फ्राई पैन में जो मिक्सचर है उसे हम परात के अंदर ट्रांसफ़र कर लेंगे। ये देखिए इसका कलर कितना अच्छा आया है। अगर आप थोड़ा सा डार्क कलर करना चाहते हैं तो आप इसमें येलो फूड कलर भी ऐड कर सकते हैं। ये देखिए सारा डाल देंगे इसमें। अब इस परात को हम थोड़ा सा इस तरह से हिला लेंगे ताकि ये फैल जाए। अगर आप बड़े बर्तन में नहीं बनाना चाहते तो आप इसे दो छोटी प्लेट में भी डिवाइड कर सकते हैं। चलिए aam papad तो हमने बना लिया। अब देखते हैं इसे सुखाना किस तरह से है। तो अगर आपके घर में धूप आती है तो बहुत अच्छी बात है, आप इसे दो से तीन दिन के लिए धूप में रख सकते हैं। लेकिन इस बात का आप ध्यान रखें, जब आप इसे धूप में रखें तो आप इसके ऊपर जालीदार कपड़ा ज़रूर रखेंगे ताकि इसमें कोई धूल मिट्टी ना आ जाए। और अगर आपके घर में धूप नहीं आती तो आप इसे पंखे की हवा में भी सुखा सकते हैं, उसमें भी दो से तीन दिन का समय लगेगा। जब ये aam papad सूख जाएगा तब मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए अब दो से तीन दिन के बाद ये aam papad कुछ इस तरह से दिखेगा। ये देखिए बिल्कुल सूख चुका है। मैंने भी इसे पंखे के नीचे ही सुखाया है। ये देखिए। चलिए अब इसके पीसेस कट कर लेते हैं। तो पीसेस आप अपनी चॉइस के हिसाब से कट कर सकते हैं। तो सबसे पहले नाइफ की सहायता से हम इसके कॉर्नर्स इस तरह से निकाल लेंगे। ये देखिए कोई भी परेशानी नहीं होगी आपको इसे कट करने में। बस हल्के हाथ से इस तरह से इसे ये जो कॉर्नर है इसके छुड़ा लेंगे। ये देखिए अब मैं आपको पूरा aam papad निकाल के दिखाती हूँ। तो ये देखिए दोनों हाथों की सहायता से हम इसे थोड़ा सा इस तरह से प्रेशर देकर ऊपर की ओर खींचेंगे। बड़ी ही आसानी से निकल जाएगा, आपको इसे निकालने में कोई भी परेशानी नहीं आएगी। ये देखिए बहुत ही फाइन तरीके से ये aam papad बनकर तैयार हो गया है। चलिए अब इसके पीसेस कट कर लेते हैं। मैं इसे थोड़ी सी सिंपल सी शेप दे रही हूँ। ये देखिए इस तरह से हम पतले पतले लेयर्स में इसे कट कर लेंगे। आप चाहें तो इसे स्क्वायर शेप में कट कर सकते हैं या सर्कल शेप में कट कर सकते हैं। इसे काटने में भी आपको कोई परेशानी नहीं होगी। चलिए जब मैं इसे काट लूँगी तब आपको इसका फाइनल लुक दिखाऊंगी। मैंने भी इसे बिल्कुल यूनिक शेप देने की कोशिश की है। ये देखिए इस तरह से हम एक पतली सी लेयर ले लेंगे और इसे हल्के हल्के हाथ से यहाँ से ऐसे रोल कर लेंगे। जब आप अपने गेस्ट को इस तरह से सर्व करके देंगे तो उन्हें भी ये बहुत अच्छा लगेगा और ये देखने में तो अच्छा लगता है ही। ये देखिए आसानी से ये रोल हो जाएगा इस तरह से। देखिए कितना सुंदर लग रहा है।
ये देखिए कितनी शाइन है इसमें और ये बिल्कुल पतला बना है तो खाने में भी टेस्टी होगा ही। चलिए मैं बाकी के aam papad भी रोल कर लेती हूँ और आपको फाइनल लुक दिखाऊंगी। लीजिए, हमारा चटपटा aam papad बनकर तैयार है और इसे मैंने काले नमक के साथ सर्व किया है। आप चाहें तो इसे चाट मसाला के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। ऐसी ही टेस्टी टेस्टी चटपटी रेसिपीज़ देखने के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।